हेलो एवरीवन, ReenaKitchen में आपका स्वागत है। कैसे हो आप सभी? I hope आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे। आज हम बनाएंगे सूजी का बॉल्स। तो इसे बनाने के लिए एक पैन में हम एक कप पानी ऐड करेंगे। तो आप किसी कटोरी या कप कोई भी चीज़ का एक नपना बना लें, उसी से आप पानी ऐड करें। फिर इसमें हम टेस्ट अनुसार नमक ऐड कर देंगे और गैस को ऑन कर देंगे। फिर इसमें हम अजवाइन को क्रश करते हुए ऐड करेंगे। फिर इसमें हम चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे। तो आप अपने तीखा अपने मन मुताबिक ऐड कर लें, जितना आपको पसंद हो उस हिसाब से। तो हमने चिली फ्लेक्स ऐड कर दिए हैं। उसके बाद थोड़ा सा हमें चटपटा पसंद है, इसलिए हमने इतना मिर्ची ऐड किए हैं। आप कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से। उसके बाद ये सब गर्म होने के लिए वेट करेंगे। जो सूजी का बॉल्स है ना, इतना आसान है बनाना ना और इतना टेस्टी लगता है खाने में, तो आप एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा। फिर इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच तेल, बड़े चम्मच। आप चाहें तो ये बिना तेल का भी बना सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है। एक बूंद भी तेल इसमें नहीं लगेगा अगर आप चाहेंगे तो। तो इस तरीके से क्या करेंगे ना, आ, तेल ऐड करने के बाद जब अच्छे तरीके से उसमें बॉयल आने लगे तो फिर इसमें हम सूजी ऐड करेंगे। तो जिस चीज़ से हमने पानी लिए थे उसी कप से हमने सूजी ऐड की है इसमें। तो आप इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखें, जिस चीज़ से आप पानी लें उसी कप से आप कटोरी हो या कप हो या ग्लास हो, कोई भी चीज़ हो, उसी चीज़ से आप सूजी नाप के ऐड करें। तो सूजी कोई सा भी चलेगा, आप बारीक वाली हो मोटी वाली, कोई दिक्कत नहीं, आप कोई भी ले सकते हैं इस चीज़ के लिए। तो इस तरीके से डालने के बाद मिक्स करेंगे। ये देखिए बहुत ही कम समय में आप देखेंगे ना कि अच्छे तरीके से जो सूजी है वो पक जाती है। इसमें ना ही ना ही आपको आलू की ज़रूरत पड़ेगी उबले हुए ना, सिर्फ सूजी से आज हम बॉल्स बनाएंगे। फिर इसमें ना ढेर सारा हमने धनिया पत्ता ऐड कर देंगे, इस तरीके से बारीक चॉप किया हुआ, और इसको भी अच्छे तरीके से हम मिक्स करेंगे। और उसके बाद इस, इसको क्या करना है ना, आगे की वीडियो में आपको पता चलेगा कि आप चाहे तो इसे स्टीम करके भी खा सकते हैं, चाहे तो तड़का भी दे के खा सकते हैं। तो इस तरीके से जो सूजी की जो है वो तैयार हो गया है। तो अब इसको क्या करेंगे ना, कोई प्लेट वगैरह में हम निकाल लेंगे इसको इस तरीके से, और ठंडा होने तक का वेट करेंगे। जब बहुत ही मैंने कि क्या बोलूँ इसको, जो इतना सॉफ्ट जो होता है ना वो बन के तैयार होगा। ये बॉल्स इतना टेस्टी बन के तैयार होता है। तो इस तरीके से सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से हम नि-, निकाल लेंगे सूजी को और बैटर को, और इस तरीके से पलटे में जो लगे हैं छोलनी में उसको भी इस तरीके से साफ़ कर लेंगे। तो बस इस तरीके से निकालने के बाद ठंडा हो जाए, इस तरीके से लगे कि हाथ सहने भर का हो गया है, हाथ अच्छा से स-, माने कि हम इसको अच्छे तरीके से गूंद सकते हैं। तो अपने हाथों में इस तरीके से लेके इस तरीके से अच्छे तरीके से सॉफ्ट सा डो तैयार कर लें। इसमें ना ही आपको आलू उबालने की ज़रूरत है, ना ही आलू डालने की ज़रूरत है, कोई चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ सूजी से आप बना सकते हैं इसे। तो इस तरीके से देख सकते हैं बहुत आसानी से हमने इस तरीके से डो तैयार कर लिए हैं। ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट डो तैयार हो जाएगा। फिर उसके बाद क्या करेंगे, इस तरीके से छोटी-छोटी लोइयाँ ले लेंगे आप। तो आप कम बड़ा साइज छोटा साइज आप अपने हिसाब से मन मुताबिक कर सकते हैं। तो इस तरीके से छोटी-छोटी बॉल्स हम बना के तैयार कर लेंगे, सूजी बॉल्स इस तरीके से। इस तरीके से क्या करेंगे ना, बारी बारी से और भी बॉल्स से हम तैयार कर लेंगे। तो जितना आपको बनाना हो क्वांटिटी आप अपने कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से।
तो इस तरीके से जितनी भी सूजी की बॉल्स है हम इस तरीके से बारी बारी से सारी बॉल्स को तैयार करेंगे। बहुत ही आसानी से बॉल्स बन के तैयार हो जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं होता है, ज़्यादा ताम झाम भी इसमें नहीं है। और इस तरह सारे बॉल्स हमारे बन के तैयार हो गए हैं। अब हमें क्या करना है, इस बॉल्स का शेप देना है। तो शेप देने के लिए अपने हथेली में ले लें और इस तरीके से अपनी एक उंगली फिंगर की हेल्प से इस तरीके से छेदा कर दें। इस तरीके से बहुत सुंदर दिखने में लगता है इसका जो इस तरीके से आप अगर बनाते हो तो ये देखिए बहुत ही टेस्टी बन के इस तरीके से शेप सुंदर भी दिखने लगता है और बनने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है ये बनने के बाद ये। तो इस तरीके से शेप देकर हमने सारे बॉल्स को, सूजी बॉल्स को तैयार कर लिए हैं। फिर एक ले लेंगे छन्नी वाली थाली या फिर स्टीमर कुछ भी ले लें। फिर उसमें इस तरीके से थोड़ा सा तेल डाल देंगे और फैला देंगे अपने हाथों से और इस तरीके से सूजी बॉल्स को इसमें ऐड कर देंगे। कमेंट करके आप लोग ज़रूर बताइएगा कि आप इसे क्या नाम देंगे। ऐसे तो हमने इसका नाम सूजी बॉल्स दिए, पर आप ज़रूर से बताइएगा इसे क्या बोलना चाहेंगे आप लोग। तो बस इस तरीके से हम क्या करेंगे, पानी के ऊपर नीचे इस तरीके से हमने रख दिए थे नीचे पानी गर्म होने के लिए। अब उसको इस तरीके से सूजी बॉल्स रख देंगे, ऊपर से ढक के छोड़ देंगे। 10 से 15 मिनट बाद देखेंगे ना कि आप अच्छे तरीके से जो ये सूजी बॉल्स से स्टीम होकर तैयार हो गया है। तो ढक के हम टाइमर सेट करके छोड़ देंगे। ये देखिए 15 मिनट बाद अच्छे तरीके से सूजी बॉल्स जो है हमारा बन के एकदम से तैयार हो गया है फटाफट। आप चाहेंगे तो इस तरीके की जगह पे आप सिर्फ बिना फ्राई के भी खा सकते हैं, बिना तड़के के भी, लेकिन तड़का देने से और इसका टेस्ट अच्छा लगने लगता है। तो फिर एक तड़का पैन ले ली हमने, उसमें सरसों तेल ऐड कर दिए हैं और राई ऐड कर दिए। तो राई छिटकने तक का वेट कर लेंगे हम, फिर उसमें करी पत्ता ऐड करेंगे। बस इस पर ऊपर से इस तरीके से तड़का दे देंगे। तो ये सूजी बॉल्स जो है फटाफट बन के तैयार हो गया है। तो आप लोगों को याद दिला दूँ कि अगर आज की recipe हमारी पसंद आती है तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट ज़रूर करके बताएं कैसी लगी ये recipe आप लोगों को। और आप लोग एक बार ज़रूर से ट्राई करिए। देखिए कितना ही सॉफ्ट बन के तैयार हुआ है। तो कल आप लोग से फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ध्यान रखिए, टेक केयर, बाय बाय।